Hello everybody, welcome to Kums kitchen. आज हम बना रहे हैं ande aloo ka salan. यूँ तो ande aloo ka salan हर एक के घर में बनता है, लेकिन हर एक का तरीका अलग अलग होता है। ये भी एक तरीका है जो मेरी मम्मी का है और मेरी मम्मी ande aloo ka salan बहुत ही टेस्टी बनाती है। मेरे हस्बैंड भी उनके हाथ का सालन बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आज मैं अपनी मम्मी के तरीके से ande aloo ka salan बनाना बताती हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने दस अंडे लिए हैं और तीन आलू, इसको बॉईल कर लिया है। आलू को हमने छील लिया है और अंडे को भी हमने छील के रख लिया है। तेल हमने गरम रख दिया है और अंडे को इस तरह से फोक से छेद कर देंगे, इस तरह से, या छुरी से भी आप कर सकते हैं। अच्छे से सब जगह से फोक मार दीजिए आप इसमें। और तेल गरम हो गया है, इसमें हम डालेंगे अंडा। तो आपको बहुत संभाल के डालना है क्योंकि अंडा कभी कभी क्या होता है, तेल गरम होता है तो बहुत उछलने लग जाता है और थोड़ा दूर खड़े रहिएगा क्योंकि कभी कभी ये उछल के बाहर भी आ जाता है, फूट जाता है। तो इसको हमको संभाल के करना है। यूँ तो हर हाउसवाइफ की आदत होती है, ये सब आसानी से वो झेल लेती है, लेकिन फिर भी आप बहुत ध्यान से इस अंडे को फ्राई करेंगे, ठीक है। अंडे को हम अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई कर लेंगे और बहुत धीरे धीरे से इसको पलटेंगे। एक तरफ गोल्डन हो रहा है तो दूसरी तरफ भी हम उसको पलट के गोल्डन कर लेंगे। देखिए, हमने फोक से इसको छेद किया था ताकि ये फूटे नहीं और अच्छे से फ्राई हो। फिर भी आपको फोक से छेद करने के बावजूद आपको ध्यान रखना है। उसके बाद भी कई बार अंडा फूट के बाहर उछलने लगता है और तेल के साथ वो हमारे अंग में भी आ सकता है, तो ये ध्यान रखना है आपको। बच्चों से इसको बिल्कुल दूर रखिए और ये बहुत टेस्टी सालन बनेगा अगर इस तरह से अंडा फ्राई करके आप बनाएंगे। जब तक अंडा फ्राई हो रहा है, चलिए हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। ये चार प्याज हमने ले लिया है जो इसे मोटा मोटा टुकड़ों में काट लिए हैं। चार हरी मिर्च है और चार बड़े टमाटर है, इसको हमने बड़े टुकड़ों में काट लिया और इसको हम कर लेते हैं ग्राइंड।
टमाटर प्याज का मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है और उसके साथ साथ ये अंडा भी फ्राई हो गया है और हम इसको निकाल लेते हैं। देखिए ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, हम इसको निकाल ले रहे हैं। बहुत लोग ऐसे ही अंडा सालन में डाल देते हैं बिना तले, उसके टेस्ट में और इसके टेस्ट में बहुत फ़र्क पड़ता है। ग्रेवी में भी टेस्ट में बहुत फ़र्क पड़ता है। तो इस तरह से अंडा फ्राई करके डालिए, बहुत टेस्टी आपकी ग्रेवी बनेगी। तो रख देते हैं हम इसको साइड पे और तेल हम थोड़ा कम कर लेते हैं और ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तेल हमने कम कर लिया है और सात से आठ टेबलस्पून हमने तेल रखा है क्योंकि हम ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा बना रहे हैं। तो ये डाल देते हैं इसमें ज़ीरा। ज़ीरा हो गया है, इसमें डाल रहे हैं हम जिंजर गार्लिक पेस्ट। देखिए मेरा जिंजर गार्लिक पेस्ट का कलर कितना अच्छा है, फ्रिज में रखने के बावजूद इसका कलर बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। और इसका वीडियो मैंने अपलोड किया है, इसकी रेसिपी देखना है तो आप आई बटन में क्लिक कीजिए, आपको इसकी रेसिपी मिल जाएगी। दो टेबलस्पून हमने जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला है और इसको थोड़ा से एक पच्चीस तीस सेकेंड हम भूनेंगे और उसी के साथ हम डाल देंगे वो मसाला जो हमने पीस के रखा है। साथ में ही हम ये मसाला डाल दे रहे हैं। इसको करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। बहुत इजी तरीका है, बहुत आसान रेसिपी है ये। आपको कभी भी भूख लगे रात के टाइम, दिन के टाइम, फ़ौरन बनाएं। बीस से पच्चीस मिनट में ये रेसिपी बिल्कुल रेडी हो जाती है। टमाटर, प्याज और हरी मिर्च का हमने पेस्ट बना के डाल दिया इसके अंदर। और उसी के साथ हम ले रहे हैं दो टेबलस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली है, आधी टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर। ये घर का गरम मसाला पिसा हुआ है। अगर इसकी रेसिपी आपको चाहिए तो आई बटन पे क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगी। और अपने टेस्ट के मुताबिक नमक, इसको भी हम साथ में ही डाल देते हैं और इसको मिक्स कर देते हैं। देखिए टमाटर, नमक, मसाला सब साथ में हमने डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से हमको भुनना है। मसाले में एक बॉईल आएगा, फिर हम इसको ढक के पकाएंगे। देखिए मसाले में बॉईल आने लगा है और ये उछलने लगा है। फ्लेम को लो करेंगे और इसको ढक के दस से पंद्रह मिनट पकाएंगे और बीच बीच में हम इसको हिलाते रहेंगे।
मसाला हमने पंद्रह से बीस मिनट भुना है और देखिए तेल भी छूट गया है और मसाला पूरे तरह से सूख गया है। अच्छी तरह से ये भुन गया है और बहुत बार हमने इसको चलाया है, बार बार खोल के ढक्कन हमने चलाया है और इस तरह से पानी भी सूख गया है और मसाला भी भुन चुका है। देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे से मसाला भुन गया है। अच्छे से भुनेंगे मसाला तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मसाला अगर अच्छा नहीं भुनेगा तो आपका टेस्ट में बहुत फ़र्क आएगा। ये हो गया। अब इसमें हम फ्रीज़र में रखे थे कसूरी मेथी। हम फ्रीज़र में रखते हैं तो ये बहुत आसानी से इस तरह से मसल जाती है और बहुत आसानी से ये, और उसका खुशबू भी बिल्कुल चेंज नहीं होती है फ्रीज़र में रखने से, ये एक फ़ायदा होता है। ये डाल दिए कसूरी मेथी और इसको कर दिया हम अच्छी तरह से मिक्स। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी ग्रेवी में, बहुत अच्छा टेस्ट भी देगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। तो ये कसूरी मेथी आप ज़रूर डालें अंडे के ग्रेवी में। उसी के साथ हमने यहाँ पे तीन आलू बॉईल किया था जो छोटे छोटे टुकड़े में काट लिए। हम बहुत आलू नहीं खाते हैं इसलिए हमने बहुत नहीं डाला है। आपको अगर ज़्यादा चाहिए तो आप डाल सकते हैं। इसी मसाले में हम इस आलू को भी थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। और ये जो हमने अंडा फ्राई किया था ये भी हम इसमें डाल देते हैं और इसको करते हैं अच्छी तरह से मिक्स। तो उसमें मसाला भी भुनते जा रहा है और इसको भी हमने अंडे को और आलू को भी डाल के थोड़ा से भुनेंगे। इस तरह से अच्छे से दो से तीन मिनट इसको भूनते हैं। और उसी में हम थोड़ी डाल देंगे कोतमीर यानी कि धनिया की पत्ती, और इसको भी साथ में भूनते हैं जिससे उसका टेस्ट और अच्छा आएगा। देखिए सालन को इसी तरह से भून के फिर आप पकाएं तो उसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनेगी, क्योंकि जो आलू हमने बॉईल किया हुआ डाला है वो थोड़ा थोड़ा हमारे चम्मच में लगते जा रहा है, तो वो उससे गाढ़ी ग्रेवी भी बन जाएगी, क्योंकि कुछ ना कुछ आलू कहीं ना कहीं से टूटेगा, थोड़ा थोड़ा टूट के चूरा होगा और वो ग्रेवी उसकी बहुत अच्छी और गाढ़ी सी बनेगी। तो इस तरह से हम तीन से चार मिनट इसको भुने हैं और डाल देते हैं हमको जितना पानी चाहिए। हम तकरीबन डेढ़ से दो ग्लास पानी यूज़ करेंगे जितना हमको ग्रेवी गाढ़ी चाहिए। देखिए कितने अच्छे से ये मिक्स हो रही है।
और अब फ्लेम को हम थोड़ा हाई पे कर देते हैं ताकि ये मसाले में थोड़ा बॉईल आ जाए। हमको थोड़ा और ग्रेवी जो है हमको थोड़ी और पतली चाहिए, तो हमने थोड़ा पानी और डाल दिया है, क्योंकि हम इसको खिचड़ी के साथ खाने वाले हैं, तो इसको अच्छी तरह से ग्रेवी बना ले रहे हैं। इस तरह से आप ज़रूर बनाइए, बहुत ही टेस्टी होती है ये। मसाले में देखिए थोड़ा थोड़ा बॉईल आ रहा है, तो इसको हम पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे ढक के पकाते हैं। पाँच मिनट इसको हमने और अच्छे से पकाया है। देखिए तेल भी ऊपर आ गया है। तरी हमने बहुत तेल नहीं डाला था तो तरी भी कम आई है। अगर आपको अच्छी तरी चाहिए तो आप थोड़ा तेल ज़्यादा डालिए, अगर आपके घर में खाते हो तो। देखिए इस तरह से अच्छी तरह से ये पक चुका है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। आपको मैं ग्रेवी दिखाती हूँ कि कितनी गाढ़ी हमने ग्रेवी रखी है। देखिए हमने ये और गाढ़ा होगा, जब ये गैस बंद करेंगे हम तो थोड़ा और गाढ़ा होगा, तो आप अपने हिसाब से जितना आपको चाहिए उतना गाढ़ा आप रख सकते हैं। दे, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये तले हुए जो अंडे हैं ना, वो बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। अगर कोई मेहमान भी आते हैं और इस तरह की ग्रेवी आप अगर उनके सामने रखते हैं तो वो बड़े खुश भी हो जाएंगे, रिच लगता है। और अब लास्ट में हम थोड़ा से और कोतमीर डालते हैं और फ्लेम को कर देते हैं बंद। ande aloo ki gravy बिल्कुल रेडी है और बहुत ही टेस्टी बनी है, कलर भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो आप ज़रूर बनाइए, आपके मेहमान भी खुश हो जाएंगे, आपके घर वाले भी बड़े खुश हो जाएंगे और बहुत दुआएं देंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपकी ग्रेवी कैसी बनी। Thank you very much.